नमस्कार दोस्तों एबापिर्स से केरेविष्टर के जीयस सेक्षर में आपको बहुत स्वागत है जीयस सेक्षर में हम बैलोजी से सुरुआत किया है और फर्स्ट क्लास में हमने ये बताया कि इंट्रोड़क्शन ऑफ बैलोजी में क्या-क्या आपको पढ़ना है इंट्रोड़क्शन ऑफ बैलोजी में पहले फादर ऑफ बैलोजी बैलोजी टर्म किस ने दिया, कब दिया, बैलोजी के ब्रांसेज, फादर ऑफ बातनी, फादर ऑफ जुलोजी इन सब बातों के बारे में जानकारी दी आज हम आपको बताएंगे classification of organism जीवधाडियों का वरगी करन 2 kingdom classification, 5 kingdom classification इस दोनों के बारे में आज हम डिटेल से बताएंगे एक concept देंगे आपको ताकि जब हम practice कराएं या कोई भी book से practice करें या online paste दें तो ये उसमें काफी फाइदे मन्ध होगा क्योंकि हमने फर्स्ट वीडियो में ही बताया था, अगर थोड़ा थोड़ा कॉंसेप्ट लेते जाए, थोड़ा थोड़ा स्टोरी समझते जाए, तो फिर कुष्चन जो है आपका नहीं छुटेगा, तो चलिए आज की सभा सुरू करते हैं, क्लासिफिकेशन आप और्गिनि हमारा टॉपिक है आज, क्लासिफिकेशन आप और्गिनिजम, जीवो का वर्गिकरत, सबसे पहले, जो इंगलेंट के थे, उन्होंने कॉंसेप्ट आप एस्पेसिस के बारे में बताया, लेकिन बहुत डिटेल से, वर्गिकरत के बारे में वो वर्णन नहीं कर पाया है, ले जिसमें उन्होंने इंटायर ओर्गिनिजम को प्लांट किंडम और एनिमल किंडम में बाटा, जो हमने दिखाया भी है, प्लांट किंडम, एनिमल किंडम, पूरे वर्णन करके उन्होंने अपने बुक सिस्टमा नैचुरी, अपने बुक सिस्टमा नैचुरी में पूरा किंडम में बाठकर दिखाया उनके बारे में इसी लिए इस वरगी करण को टू किंडम सिस्टम काया जाता है टू किंडम क्लासिफिकेशन लीनियस को इस कंट्रिविशन के लिए फादर आफ टैक्सनोमिक भी काया जाता है लीनियस का एक और योगदान यहां देखें इसलिए जब आपसे पूछे बाइनोमियल नॉमेंक्लेचर इस नहीं दिया तो करण लीनियस और सवाल एक और भी आ सकता है कि लीनियस कहा के थे तो स्वीडिन नियृण, हमने लिखा भी है लीनियस इन सब पॉयंट पर ध्यान देना है अब आपको बताता है कि कैसे बाइनोमilikन नॉमेंक्लेचर वर्क करता है लिनियस के अनुसार हमने लिखा भी है इस सिस्टम के अनुसार पढ़ते हैं जिपका नाम का लेटिन भासा के दो सब्दों जीनस जिसको हम लोग हिंदी वबन्स बोलते हैं और एक्स्पेसिस जाती से मिलकर बना होता है इस सिस्टम के रुसार लेटिन वासा के दो सब्त जीनस और एक्सपेसिस से मिलकर बनाउता है इन्होंने बताया कि जीनस और एक्सपेसिस के बार सैंटिस्ट का नाम होता है जिन्होंने पहली बार इसे खोजा है और जीनस का जो पहला लेटर होगा वो कैपिटल होगा और इस पेसिज के सारे लेटर से स्मॉल होगा है अगर हम होमो सेपियन्स के बात करें तो होमो का एच जो है वो कैपिटल होगा उसके बात सारे जो होगे वो स्मॉल होगा होमो लिखने के बाद sapiens, cutters और बाकी जितने letters हैं सारे एक small होमो sapiens lean ल-i-double-n बताए कि binomial normal creature में एक genus होता पहला word और दूसरा species once जाती और बाद में scientist यहाँ पर उस scientist का नाम दिया जाता है जिन्होंने इसको खोजा होता है या जिन्होंने इसका naming किया होता हम यहीं बताया है genus का जो first letter है वो capital होगा बाकी सारा letter small होगा इस पेसिज का भी सारा letter small होगा इस पेसिज का पहला letter भी capital नहीं होगा सिर्फ genus का पहला letter capital होगा यही लिखने का धंग है जिसके बारे में linear नी बताया जो binomial nomenclature देने वाले scientist है इसके बाद five kingdom classification आया जो आरेच विटाकर के द्वारा दिया गया आरेच विटाकर American ecologist इन्होंने five kingdom classification के बारे में बताया पहला moneda, दूसरा protesta, तीसरा planting, चौथा fungi और पांचमा animalia पांच kingdom के बारे में इन्होंने बताया इसलिए इस classification को five kingdom classification का आया जाता है अब सवाल यह है कि किस basis पे यह classification किया लिया मैं लें तीन basis है जिसे हम आपको यहां बताएंगे ताकि आपको समझ में आज़ा तीन basis में पहला basis है cell structure cell structure में या तो cell prokaryotic होगा या cell eukaryotic होगा prokaryotic और eukaryotic होगा हम समझना चाहें prokaryotic cell का size eukaryotic cell के size की अपिक्छा छोटा होता है prokaryotic cell में nuclear membrane absent होता है या आप kendraq का नाम सुने होगा nucleus वो well defined नहीं होता है जबकि eukaryotic में well defined nucleus होता है prokaryotic में mitochondria, plastid, endoplasmic reticulum absent होता है जबकि eukaryotic में mitochondria, plastid, endoplasmic reticulum present होता है तो ये था cell structure पहला basis अगर हम दूसरा basis की बात करें तो modes of nutrition या तो autotrophic होगा या heterotrophic होगा autotrophic का मतलब जो अपना भोजन स्वेन, photosynthesis process के द्वारों बनाते है जैसे की plant है heterotrophic का मतलब जो अपने भोजन के लिए दूसरे पे dependent रहते है जैसे की animal तो इस basis पे दूसरा basis रखा के classification हुआ जो five kingdom पहला cell structure दूसरा more soft nutrition तीसरा क्या था body organization या तो unicellular या multicellular एक cell वाला organism होगा या more than one cell वाला organism होगा इस basis पे five kingdom classification हुआ यानि पहला अधार क्या था सेल कैसा होगा या तो prokaryotic होगा या eukaryotic होगा दूसरा था nutrition का mode क्या है वो autotrophic है या heterotrophic है तीसरा वो unicellular है या multicellular है इस तीनों basis पर आरेज विटाकर जो American ecologist है उन्होंने five kingdom classification दिया इस पूरे five kingdom classification को अब हम एक table के द्वारा आपको समझाते हैं ताकि monera, protesta, planty, fungi और animalia के features को आप आसानी से समझ सकें और जब इसके बाद question पे आएंगे तो question मनाने में मजा भी आए और आपका score भी बढ़ेगा तो चलिए देखते हैं table क्या है division जो है देखिया prokaryotes, eukaryotes prokaryotes में जो unicellular है वो है monera prokaryotes, unicellular इसमें है monera और monera का example है bacteria and blue green algae याद रूखिये पहला जो division वहा वो prokaryotes और eukaryotes पे prokaryotes में monera आता है जो पहला kingdom है five kingdom classification है monera का example है bacteria and blue green algae इसका मतलब bacteria and blue green algae जो है वो किस kingdom में आएगा monera में और वो unicellular होगा और prokaryotes सेल होगा cell structure और prokaryotes के बाद eukaryotes को देखते है eukaryotes में unicellular भी है multicellular जबकि prokaryotes में सिर्फ unicellular था ज्यान देना इस बात का prokaryotes, unicellular, monera, example है bacteria and blue green algae resort में हमने BGA रखाना है अब इसको देखे eukaryotes, unicellular, multicellular यान एक cell वाला भी है और multi cell वाला भी है unicellular में protista आता है दूसरा kingdom पे जाना है monera के बाद protista protista के example है amoeba multicellular में फिर दो division हुआ है एक है with cell वाल यानि cell वाल के साथ और एक है without cell वाल यानि cell वाल के बिना multicellular में with cell वाल को आता भी दो division हुआ है याद रखिए more than one cell में पहले कैसे बटा गया with cell वाल यानि cell वाल के साथ फिर दूसरा क्या था without cell वाल लेकिन cell वाल रहते हुए यानि कि जिसमें cell वाल है उसका भी further division हुआ है एक basic organism को रखा गया है जो photosynthesis perform नहीं करता है और एक मैं basic को रखा गया है जो photosynthesis perform करता है दो नौट परफॉटो सिंथेस एक्जामपल है फंगी और चौथा जो किंडम था यह तीसरा किंडम था मॉनेड़ा प्रोटेस्टा और फंगी हमने डॉट डॉट किया है ताकि आप अच्छे से समय और एबल टू परफॉटो सिंथेस जो photosynthesis perform कर सकते हैं वह है plant जो plant इसमें आता है तो देखे किस धन से किया गया है और लास्ट में है विदाउट सेलवाल यह था विदाउट सेलवाल में एनिमेलिया ग्रूप आता है जो photosynthesis नहीं करता है और नहीं इसमें सेलवाल होता है यहां पे सेलवाल था और further division किया गया photosynthesis के business पे और यहां सेलवाल तो है ही नहीं तो यह था आपका टैबल के दोवारा 5 kingdom classification उमेद आपको यह पूरा classification समझ में आया हो इसलिए हमने अच्छे से एक टैबल के रोप में इस classification को लिखा आप इसको देखिए और समझने की कोशिस कीजिए जरूर समझना आएगा इसलिए हमने छोटे-छोटे सब्दों में explanation करके आपको बता दिया है तो next topic के साथ biology में हम next video माएंगे तिल दन बाए, take care